नमस्कार, NIOS के योग आसन श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे सुख आसन। इसको सीखने के लिए सबसे पहले हम इसकी सावधानियाँ सीखेंगे, जानेंगे और उसके बाद हम इसकी विधि कैसे करते हैं और उसके बाद हम इसके लाभों पे ध्यान देंगे। तो सबसे पहले आइए जानें किसे ये आसन नहीं करना चाहिए या सावधानी पूर्वक करना चाहिए। अगर आप घुटने के दर्द से पीड़ित हैं तो आपको यह आसन नहीं करना चाहिए। रीढ़ की हड्डी से परेशान व्यक्ति भी इस आसन को कर, अगर करते हैं तो कम समय के लिए करें या दीवार से सट के ये आसन करें, दीवार से पीठ टिकाकर। यह आसन हमेशा खाली पेट करना चाहिए और इसे थोड़ा शांत वातावरण में और अच्छी वायु जहाँ हो वहाँ पे करना चाहिए। साइटिका के रोगियों को भी यह आसन नहीं करना चाहिए। सो आए देखें कैसे करते हैं ये आसन। ये बहुत ही, जैसे कि नाम से ही पता चलता है, सुखासन सुखपूर्वक किया जाने वाला आसन है और इससे फ़ायदे, इसके लाभ बहुत सारे हैं। तो चलिए देखें हम कैसे करते हैं सुखासन। सबसे पहले तो आप पैरों पैरों को सीधा रखें, फिर एक पैर घुटनों से मोड़ेंगे, दूसरे जंघा के नीचे, दूसरा पैर मोड़ के पहले जंघा के नीचे। इस तरह से हम सीधा बैठ जाएंगे। इसमें कुछ भी नहीं करना, ना हमें पैर उठा के ऊपर रखना है, जस्ट इस तरह से। और हाथों को दो तरह से हाथों को हम रख सकते हैं। एक है ये ध्यान मुद्रा में हाथों को रखें, ज्ञान मुद्रा में पीठ सीधी, रीढ़ की हड्डी पूरी सीधी, गला गर्दन पूरी ऊपर की ओर तनी हुई और आंखों को धीरे से बंद करेंगे। दूसरा ढंग है कि अपने बाएं हाथ के ऊपर, बाएं हथेली के ऊपर दाएं हथेली रखेंगे, अपने दोनों अंगूठों को, हाथ के अंगूठों को ऐसे जोड़ेंगे। अगर आप ज्ञान मुद्रा में रखने में आपके कंधे में परेशानी होती है या आपको ये ज़्यादा सुख पूर्वक बैठना लगता है तो आप हाथ को इस तरह से रखें, कंधा रिलैक्स्ड, आराम से, पीठ सीधी, आंखें बंद। दोनों हाथ के पोजीशन में जैसे भी आप बैठना चाहें बैठें, आंखों को बंद करके रखेंगे और धीरे धीरे अपनी सांस पे ध्यान देंगे।
सांस बहुत सारी जल्दी जल्दी नहीं लेनी है। सांसों को धीरे धीरे अंदर लेना है। अगर आप काउंट के साथ ले सकते हैं तो बहुत अच्छा है। छः काउंट छः सेकंड तक आप सांस भरें, फिर छः सेकंड तक धीरे धीरे सांस को निकालें। कोई हड़बड़ाहट नहीं है। तो बस ये है सुखासन। बहुत ही आसान आसन है, लेकिन अगर आपका मन चंचल है, किसी चिंता से उद्विग्न है, तो आप दिन भर में चार पाँच बार इस तरह से आसन को लगाएँ और आप पाएँगे कि आपका मन एकदम शांत हो जाता है। तो आए देखिए सुखासन के लाभ क्या क्या हैं। सबसे पहले तो यह आसन जब हम ध्यान के लिए यूज़ करते हैं, जब भी ध्यान ध्यान लगाते हैं या प्राणायाम करते हैं तो उसमें हम इस आसन को लगाते हैं। इस आसन को लगाने में ये भी है कि दूसरे भी प्राणायाम या ध्यान के दूसरे आसन भी हैं, पर ये सबसे आसानी से और सब लोग कर सकते हैं इस आसन को, इसलिए इसे ये सबसे ज़्यादा वाइडली कॉमन कॉमनली लोगों के द्वारा ये यूज़ किया जाता है जब आप प्राणायाम या मेडिटेशन करते हैं, ध्यान लगाते हैं। आइए देखें कि इसके लाभ एक एक करके हम जानें इसके लाभ क्या क्या हैं। जैसे पहले मैंने बोला, यह ध्यान और प्राणायाम में बहुत ही सहायक है। इस आसन को करने से आपका मन एकदम शांत और एकाग्रचित हो जाता है। सो विद्यार्थियों के लिए यह बहुत ही आसान, बहुत ही अच्छा आसन है, जिससे कि अगर वो कुछ और आसन ना करना चाहें तो इस आसन में बैठ के अपने मन को एकाग्र कर तब पढ़ाई के लिए अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। तो इससे एकाग्रता बढ़ती है, जिससे कि विद्यार्थियों को जो भी पढ़ेंगे वो अच्छी तरह से समझ में आएगा। इससे स्मरण शक्ति और बढ़ती है, मतलब कि आप जो भी पढ़ेंगे वो ज़्यादा याद रहेगा, या आप जीवन में भी जो लोग विद्यार्थी नहीं हैं उनकी भी स्मरण शक्ति पे ये बहुत अच्छा असर डालता है। ये आपकी सोच को सकारात्मक बनाता है। और सुखासन चिंता या किसी तरह का अवसाद, जिसे डिप्रेशन कहते हैं, को भी दूर करता है।
ये आसन मन की चंचलता को बहुत ही शांत कर देता है। आपका मन उद्विग्न है, चंचल है तो वो इस आसन से आप अपने को शांत कर पाएंगे। रीढ़ की हड्डी में होने वाले जो परेशानी है उससे भी राहत मिलती है, पर अगर रीढ़ बहुत ही ज़्यादा आपका आ, कोई प्रॉब्लम है रीढ़ की हड्डी में तो ये आसन नहीं करना चाहिए, नहीं तो आ, ये रीढ़ की हड्डी पे दबाव डालेगा या किसी तरह का आपको अनकंफर्टेबल करेगा, आप उतना अच्छा महसूस नहीं करेंगे। तो रीढ़ की हड्डी वाल का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो तो नहीं करना चाहिए रीढ़ की हड्डी की समस्या में। ये मेरुदंड को लचीला बनाता है। क्योंकि आप इसमें सीधा बैठते हैं, इससे आपके जंघा भी पुष्ट होती है, मांसपेशियां पीठ की बहुत ही अच्छी हो जाती है। सुखासन को करने का सबसे अच्छा समय सुबह का समय है, पर इसे शाम के समय भी किया जा सकता है। एक चीज़ का ध्यान रखें, जब ये आसन करें अगर खाली पेट है तो आप आराम से कर पाएंगे और इसके फल भी ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। नियमित इसे पाँच छः बार दिन में आप कर लें तो आपके लिए तब भी अच्छा है। सुबह शाम के अलावा दिन में भी दो चार बार अगर आपको टाइम है तो आप कर लें, सुबह शाम तो ज़रूर ही करें। तो ये था सुखासन करने का की विधि और उससे होने वाले लाभ। धन्यवाद। नमस्कार, NIOS के योग आसन श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे वज्रासन के बारे में, वज्रासन की विधि, उसकी सावधानियां और उससे होने वाले लाभ के बारे में। सबसे पहले सीखें वज्रासन की सावधानियां। वज्रासन में घुटनों पे दबाव ज़्यादा पड़ता है, इसलिए अगर घुटना कड़ा है या घुटने में कोई परेशानी है तो यह आसन नहीं करना चाहिए। जिनके भी पैर या जंघा ज़्यादा मोटी हो, बैठने में इस आसन में अगर परेशानी हो तो उन्हें ये आसन नहीं करना चाहिए। जिनको वेरिकोज वेन्स की शिकायत है, जिनकी नसें नीली और मोटी हो गई हैं पैर के अंदर, उस उनको ये आसन नहीं करना चाहिए। ये वेरिकोज वेन को और ज़्यादा की परेशानी बढ़ा देता है। तो आप जानते हैं वज्रासन कैसे करेंगे। सबसे पहले हम सीधे बैठ जाएं, पैरों को आगे फैला लें, सीधा, पीठ सीधी। फिर धीरे धीरे एक पैर को पीछे मोड़ेंगे, फिर दूसरे पैर को पीछे की ओर मोड़ेंगे, और अपने एड़ियों के बीच में बैठेंगे। हमारा जो बड़ा अंगूठा है, जो पैर की उंगलियों में जो सबसे मोटा अंगूठा है, उन दोनों को सटा के रखेंगे और एड़ी बाहर की ओर, उनके बीच में बैठेंगे। दोनों हाथ ऐसे जंघाओं पे, पीठ सीधी और हमारा ठुड्डी ज़मीन के समांतर, आँखें सामने। धीरे धीरे इस पोज में हम आँखों को धीरे धीरे बंद करेंगे और अपने सांस पे ध्यान देंगे। ये है वज्रासन करने की विधि। इस आसन को सबसे ज़्यादा ये आसन हम खाने के बाद करते हैं, जिससे हमारे पाचन शक्ति बहुत बढ़ती है और हमारे पाचन में बहुत सहायता होती है। पर आइए देखें इससे होने वाले लाभ के बारे में। वैसे देखें तो वज्रासन के बहुत सारे लाभ हैं, पर हम यहाँ कुछ जो महत्वपूर्ण लाभ हैं उनके बारे में बताएंगे। यह आसन ध्यान के रूप में भी, जब आप प्राणायाम या ध्यान लगाते हैं, जैसे हम सुखासन में बैठ सकते हैं, अर्ध पद्मासन, पद्मासन या वज्रासन में बैठ सकते हैं। यह आसन ध्यान, प्राणायाम या त्राटक करने के लिए बहुत ही उपयुक्त आसन है। इस आसन को करने से हमारी पाचन शक्ति बहुत ही मज अच्छी होती है और पाचन शक्ति के अलावा वज्रासन रीढ़ की हड्डी को मजबूत बनाता है। और सबसे अच्छी बात इसकी है कि ये दिन में किसी भी समय किया जा सकता है। यह खाने के बाद करना तो बहुत ही अच्छा है, यह खाली पेट भी किया जा सकता है। तो ये समय नहीं देखना है, जब भी आप कर सकते हैं वज्रासन, वज्रासन में बैठ जाइए। इससे आपके शरीर के को मजबूती तो मिलती है, आपके बैक को, आपके मेरुदंड को, आपके रीढ़ को मजबूती मिलती है, आपका पाचन शक्ति अच्छा रहता है। आपके पैरों में खून का संचरण कम हो जाने से, रक्त का संचरण कम हो जाने से खून का संचरण शरीर के ऊपरी भागों में ज़्यादा होता है, जिससे मस्तिष्क को शांति मिलती है और एकाग्रता बढ़ता है, सजगता बढ़ता है और आप किसी भी चीज़ में अच्छे से ध्यान लगा सकते हैं। और वज्रासन से सांसों को बेहतर बनाया जा सकता है। बेहतर से मतलब है कि इस आसन के अभ्यास से हम सांसों को योग स्वरूप बना देते हैं।
नमस्कार, NIOS के योग आसन श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे पश्चिम उत्तान आसन। पश्चिम उत्तान आसन जैसे कि नाम से प्रतीत होता है, पीछे के सारे मांसपेशियों को खिंचाव देता है, हमारे मेरुदंड को खिंचाव देता है, जंघा को खिंचाव देता है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और इसकी कुछ सावधानियाँ भी हैं, जो सबसे पहले तो हम इस विधि को देखते हैं, उसके बाद इसके लाभ और सावधानियों पे विचार करेंगे, उन्हें समझेंगे। सबसे पहले देखें पश्चिमोत्तान आसन कैसे करते हैं। अपने मैट पे सीधा बैठें, अपने पैरों को आगे सीधा रखें और दंड आसन में बैठें। इसमें अपने मेरुदंड को सीधा रखते हैं, अपने हाथों को अपने नितंब के साइड में ऐसे लगा के रखना है, ठुड्डी सीधी, दोनों घुटने मिले हुए, दोनों पंजे मिले हुए, और धीरे धीरे अपने हाथों को ऊपर की ओर ले जाएंगे सांस भरते हुए। और यहाँ हम अपने मेरुदंड को अच्छी खिंचाव देने के लिए अपने दोन, दोनों हाथों की उंगलियों को एक साथ फंसा के इस तरह से ऊपर की ओर तानेंगे, जिससे मेरुदंड पूरा खुल जाएगा और बगल में भी थोड़ा झुकेंगे और इससे हमारा पूरा शरीर इस आसन को करने के लिए तैयार हो जाएगा। पैर को अपनी ओर खींचें, हाथों को ऊपर, सिर को थोड़ा ऊपर करके अपने उंगलियों की तरफ देखें, हाथों को आगे खींचते हुए धीरे धीरे आगे की ओर आएंगे, झुकेंगे, सांस छोड़ते हुए। या तो आप उंगलियों को पकड़ें या अपने पैर को साइड से पकड़ सकते हैं। घुटने मिले होंगे, अपने शरीर को आगे खींचिए और धीरे धीरे अपनी ठुड्डी को आगे निकाल के थोड़ी देर के लिए रुकेंगे। मांसपेशियां इस स्थिति में हमारे शरीर की एडजस्ट होनी चाहिए। उसके बाद सांस लेते हुए शरीर को थोड़ा आगे खींचते हुए नीचे की ओर ले जाएंगे। अपनी कोहनियों को नीचे ज़मीन की ओर झुकाएं। कंधों को ढीला छोड़ें।
इस स्थिति में सामान्य सांस लेते रहना चाहिए और थोड़ी देर लाइक 20 सेकंड से 30 सेकंड अगर इसको होल्ड करते हैं तो हमारे शरीर का सारा भाग पीछे का खिंच जाएगा। अब धीरे धीरे अपने हाथों को आगे खींचते हुए ऊपर उठेंगे, सांस भरते हुए अपने हाथों को वापस अपनी जगह पे। ये था पश्चिमोत्तानासन। इसके पहले कि हम इसकी सावधानियों लाभ को जानें, सबसे पहले हम इसका आ, आ, जो हमें इसके जस्ट इसके बाद एक आसन करना चाहिए, ये है पूर्वोत्तान आसन, जिससे कि जो हम आगे झुकते हैं हमारी कमर आगे की ओर झुकती है, तो उसको बैलेंस में लाने के लिए तो हमारे शरीर का जस्ट उसको विपरीत दिशा में बॉडी को करने के लिए हम करते हैं पूर्वोत्तान आसन। तो चले देखें पूर्वोत्तान आसन कैसे करेंगे। दोनों हाथों को पीछे रखेंगे और अपने सिर को पीछे की ओर झुकाएंगे। धीरे धीरे अपने बटक्स को ऊपर उठाना है और अपने पूरी पैर का पूरा जो तलवा है वो ज़मीन में लगाएंगे, घुटने सीधे। इस स्थिति में थोड़ी देर रहेंगे और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए नीचे आ जाएंगे। ये था पूर्वोत्तानासन जो हमारे सामने के शरीर को खींचता है। पश्चिमोत्तानासन करने के बाद यह आसन हमें ज़रूर करना चाहिए। तो आएँ देखें पश्चिमोत्तान आसन में किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए, रखनी चाहिए। सबसे पहले अगर आपके पेट में अल्सर है या पेट से रिलेटेड, आंतों से रिलेटेड कोई बीमारी है तो हमें पश्चिमोत्तान आसन नहीं करना चाहिए। पेट का ऑपरेशन हुआ हो तभी नहीं करना चाहिए। और सबसे पहली बात तो हमारा पेट खाली हो तभी ये आसन करना चाहिए। जैसा आपने देखा इसमें हमारा पेट पूरा हमारे पैरों पे दोहरा हो जाता है। ऐसे में पेट खाली हो, पेट को अंदर खींच के ही ये आसन करते हैं। और जब भी हम इस आसन को करते हैं, जैसे आपने देखा होगा, जल्दीबाजी या झटके के साथ नहीं करनी चाहिए। इसके लिए हमें इस अभ्यास को करने के लिए सबसे पहले तो हम सीधा बैठेंगे और बहुत धीरे धीरे सांसों की गति के साथ इस आसन को करते हैं। आगे झुकते समय सांस छोड़ेंगे, पेटों को अंदर, पेट को अंदर खींचेंगे और जब हम ऊपर उठना है तो हम अपने हाथ को आगे खींचते हुए ऊपर तान कर ऊपर उठेंगे सांस लेते हुए। तो जिसके भी ऐसे में पेट पर चूँकि बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है तो पेट के किसी भी प्रॉब्लम, आंतों में सूजन हो, हर्निया हो, अल्सर हो, ऐसे में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपकी कमर में तकलीफ़ है तो भी यह आसन नहीं करना चाहिए। और इस आसन के बाद चूँकि इस आसन में हम आगे की ओर झुकते हैं, एक सावधानी यह है कि जैसे मैंने अभी दिखाया कि हमें इस आसन के तुरंत बाद पूर्वोत्तान आसन करना चाहिए। कुछ लोग इस आसन के बाद भुजंग आसन या शलभ आसन भी कर लेते हैं। सो दोनों आसन ठीक उल्टा आपके मेरुदंड को उल्टी तरफ़ खींचता है। तो ये थी सावधानियाँ जो हमें पश्चिमोत्तान आसन करने से पहले ध्यान देना है। इसके बाद आइए चले देखें इसके लाभ क्या क्या हैं। पश्चिमोत्तान आसन मेरुदंड को लचीला बनाता है और इसके नियमित अभ्यास से शरीर की हाइट भी बढ़ाई जा सकती है। यह पैरों की कोई भी समस्या हो, जैसे कि मांसपेशियाँ आपकी कमज़ोर हों तो उन्हें मजबूत बनाता है, अगर वो कड़क हैं तो उन्हें लचीला बनाता है। तो मांसपेशियों के हेल्थ के लिए, स्वास्थ्य के लिए भी, पैरों की मांसपेशियों के स्वास्थ्य के लिए भी यह बहुत अच्छा आसन है। यह पेट की चर्बी को कम करता है और पेट की पेशियों को भी मजबूत करता है और अपच, कब्ज आदि को दूर करता है। पश्चिमोत्तान के अभ्यास से त्वचा रोग भी दूर करने में सहायता मिलती है। पश्चिमोत्तान का अगर आप नियमित अभ्यास करते हैं तो आप तनाव पे नियंत्रण कर सकते हैं। क्रोध को दूर रखना, मन को शांत और प्रसन्न रखना इस आसन से पॉसिबल है, संभव है। इससे अनिद्रा रोग में भी लाभ प्राप्त होता है। इसमें गुर्दे की बीमारी, किडनी की जो प्रॉब्लम होती है, उसको रोका जा सकता है। अगर आप ये हमेशा करते हैं तो चूँकि ये किडनी पे अच्छा प्रेशर डालता है जब आप आगे झुकते हैं तो उसमें अच्छे रक्त का संचार होता है, जिसके कारण गुर्दे की बीमारी कभी नहीं होती है। यह शरीर में रक्त का प्रभाव भी बेहतर करता है और इस तरह से चेहरे पे तेज लाता है। तो ये था पश्चिमोत्तानासन।
तो अभी हमने देखा पश्चिमोत्तान आसन करने की विधि, उसके सा, उसकी सावधानियाँ और उसके लाभ। कि अगर आपका पैर का की मांसपेशियाँ कड़क हैं, आप नहीं कर पाते हो या आपको थोड़ा बहुत पीठ मेरुदंड में दर्द है तो आप इसका एक इजी वर्जन है जानु शीर्षासन, वो कर सकते हैं। बेनिफिट सारे इसके आपके पश्चिमोत्तान आसन के समान ही रहेगा। आइए देखें जानु शीर्षासन कैसे करते हैं। सबसे पहले अपने पैर को सीधा कर लें, आगे सीधा बैठें, फिर बाएं पैर को मोड़ेंगे और उसे दाईं जंघा के पास में लगाएंगे। बायां दाहिना पैर सीधा आगे, आपके पंजे आ, आप, आपकी ओर मुड़े हुए। इसमें इसमें भी जैसे हमने पश्चिमोत्तान आसन में हाथों को ऊपर किया था, यहाँ भी हाथ ऊपर करेंगे, ऊपर देखेंगे और आगे की ओर शरीर को खींचते हुए सांस छोड़ते हुए एक्सहेल करेंगे और अपने दाहिने पंजे को पकड़ेंगे या अंगूठे को, और इस तरह से धीरे धीरे इनहेल करते हुए अपने बॉडी को आगे खींचेंगे, एक्सहेल करते हुए सांस छोड़ते हुए नीचे। इनहेल, सांस लेंगे, हाथों को आगे खींचेंगे, फिर कान के साथ बाँह को लगाते हुए ऊपर, एक्सहेल नीचे। इस तरह से हम दूसरी ओर से भी करेंगे, कभी भी एक ओर से नहीं करते हैं कोई भी आसन। दूसरी ओर से बाएं पैर को सीधा, लेग पोजीशन इंटरचेंज्ड, दाहिना पैर आपका ऐसे बाएं पैर के अंदर से जांघों को लगेगा। इनहेल, सांसों को, हाथों को ऊपर ऊपर देखें, आगे की ओर शरीर को खींचते हुए एक्सहेल करेंगे, सांस छोड़ते हुए नीचे आएंगे। एक बार अपने शरीर को इसमें एडजस्ट होने दें इस पोजीशन में, फिर सांस को लेके आगे की ओर शरीर को खींचें और फिर सांस छोड़ते हुए एक्सहेल करते हुए शरीर को नीचे जाने दें।
सांस लेते हुए ऊपर। को धीरे धीरे नीचे करेंगे। जैसे पश्चिमोत्तानासन के बाद हमने पूर्वोत्तानासन किया, उसी तरह धनु शीर्षासन के बाद भी हम पूर्वोत्तानासन करेंगे या भुजंगासन या शलभासन। ज़्यादातर पूर्वोत्तानासन करते हैं जो हमने अभी पहले देखा था। आशा है आपको ये आसन करना आसान लगा होगा। धन्यवाद।